हेलो गाइज वेलकम बैक तू हाव तो कनेडा प्लेलिस्ट तो आज की वीडियो में हम बेसिकली कवर करेंगे हाव तो गेट यूर कनेडियन ड्राइविंग लैसे तो नो मेंटर अगर आप इंडिया में हो यह फूल बेसिक टू अडवांस फूल डीटेल वीडियो होने वाली कनेड़ में यह सिस्टम यहां पर लाइसेंस केटेगरी वाइज डिवाइड है फूर इक्जामपल यहां पर केटेगरी ए बी सी डी एफ जी एच इस तरह से डिवाइड है अगर मैं बात करूं केटेगरी ए की तो उसके अंदर बहुत सारे लोंग हैवी वीकल हो जाते हैं लंबे ट्रक जो loading and loading में जाते हैं category B में उससे हलके, C में उससे हलके, D में उससे हलके इस वीडियो में हम cover करेंगे कि हमें car का driving license कैसे मिलेगा और वो किस category के अंदर fall करता है तो जो car का driving license होता है वो under G category के follow करता है और इसके इलावा अगर मैं बात करूँ तो bike का so category M के अंदर fall करता है तो यह तो होगी side की बात तो अभी हम आते है main बात की तो चलो भाई सीधी बात करो कि अब गाड़ी के driving license कैसे मिले तो उसके लिए हमारा होता है G category, so जो G category है car driving license के यह अंदर 3 category के, sub category के अंदर divide करी गई है for example G1, G2 और G, तो हमें तो एक गाड़ी का license ही है और यहां तो G1, G2, G2 तो simple शब्दों में बताऊं तो जो गाड़ी का license है वो तीन category में divide है G1 को हम learning basic, G2 को और learning basic और G को हम final full G कह सकते हैं, तो इसको अभी हमें समझाता हूँ what is G1, G2 and G So G1 is the knowledge test exam जो आप देते हो Canada में आके सबसे पहले और यह mandatory है, यह series इसी तरह चलती है So अभी बात करते हैं, G1 की requirements की, इसके लिए क्या requirements है So basically इसके अंदर age criteria रहेगा, आप 16 year old होने चाहिए at least और अगर आप international student हो, तो आपका passport, अगर आप Canadian हो, तो Canadian ID और जो आपका शाय से CIN number होगा वो लगेगा, मैं इस वीडियो की description में 2-3 link दूँगा, उनके अंदर आप और detail में जाके पढ़ सकते हैं और क्या के requirements है, तो यह तो रही document की बात, तो अब हम बात करते हैं G1 test की fees की, तो G1 test की fees है 159, I think without tax, और with tax यह $160 something हो जाती है तो जो G1 की fees होती है, वो $15 होती है, बट जब आप G1 देने जाते हो, तो G1 और G2 दोनों की एक साथ होती हो, कमबाइन होती है $159, तो अभी बात करते हैं, तो ठीक है भी है, हमें समझ आया गया, कि G1 के लिए requirements का है, documentation का है, eligibility का है, तो हम दे कैसे, तो for example, अगर आप कहीं view, अपनी location के near, आप सर्च करोगे, drive test near me, आप वहाँ जाके दे सकते हो, आप booking भी किरा सकते हो, एक मेरा suggestion आप सभी के लिए, अगर आप ब्रैम्टेन, मिसिसागा, ट्रोंटो या और कहीं crowded area में हो, तो अगर drive test 7 बजे खुलता है, तो maybe आप उससे पहले चले जाओ, क्योंकि कि आप image में देख सकते हो, और अगर आपको crowd के बीच में खड़ा नहीं हो न, you can book online appointment, I think, वो 10 dollar की शायद पढ़ती है, but I don't know, तो आप सब वो website पे जाके चेक कर सकते हो, मैं उसका link दे दूँगा, so अब हम बात करते हैं कि जीवन में आएगा क्या, basically उसके अंदर 40 question होते है 20-20, दो category में divide होते हैं, जो first category होती है, वो 20 marks की होती है, 20 numbers की होती है, उसके अंदर signals, signs, symbols होते हैं, जो second category होती है, वो scenario होते है, जो normal situation होती है, कुछ उसके अंदर fix चीज़े होती है, और कुछ होती है, कि in case अगर आपका यहाँ accident होगा, emergency होगी, तो आप उसमें कैसे react करोग होती है, उसके अंदर क्या सही, decision लेना आपके लिए सही रहेगा, basically you need to score at least 16 in each part, तो दो पार्ट है, हर एक पार्ट में 16 at least आने चाहिए, अगर आपके 16 से बिलो आया है, तो आप fail कर जाओगे, हाँ, अगर आप अपने जीवन में fail हो गए, तो आप उसके दुबारा भी दे सकते हो, retake दे सकते हो, what you have to do, only pay 16 डॉलर और आप multiple time दे सकते हो, हाँ, अगर आप sign वाला पास करते हो, और दूसरे वाला नहीं पास करते हो, कहने का मतलब है, अगर आप एक पार्ट पास करते हो, और दूसरा नहीं करते हो, तो जो पार्ट अपने पास किया है, वो आपको दुबारा देने की जरूरत नहीं है, जो नहीं पास हो वो ही आप दे सकते हो, उसी देन, उसी टाइम और कभी भी दे सकते हो, और जो बात रहती है, जीवन की वैलिडिटी की, I think वो six months की होती है, उसके बाद वो expire हो जाती है, So now हम बात करते हैं कि हमें G2 कैसे मिलेगा, So G1 के 12 महीने बाद we can apply for our G2, तो सीधा क्या apply कर देना है, just G1 दिया और 12 महीने रिके और G2 apply कर दिया, नहीं, G1 हमारा knowledge test है, और G2 हमारा road drive test है, तो उसके लिए हमें practice classes लेनी पड़ेंगी, But instead of 12 महीने या 2 साल wait करने के, अब सीधा G2 या G1 दे सकते हो, वो कैसे अगर आप इंडिया में हो, So don't forget to bring your Indian driving license और अपना extract, So कई जगा पे, for example, currently I am in Windsor, तो यहाँ पे आपका driving license चल जाता है, वो extract की जरूरत नहीं पड़ती, But if you are in Toronto, if you are in Brampton, then you must have to need your extract letter, तो वो accept नहीं कर अब बात करते हैं कि आपको extract letter मिलेगा कहां, तो वो हमारी local जो कचैरिय होती है, वहां से मिलेगा, और उसका extract letter और Indian driving license का फायदा क्या होता है, अगर आप G1 देते हो, तो आप अपना 1 साल का experience, अगर आपके पास Indian driving एक साल का है, पुराना है, तो आप उसमें add करा सकते हो, G जीवन के बाद आप direct G2 दे सकते हो, आपको 1 साल की वेट करने की जूरुत नहीं है, अगर आपको experience 2 साल का है, तो आप direct G दे सकते हो, अच्छे से classes लेना और दे देना, तो अभी बात करते हैं, चलो आपने experience डलवा लिया और आप G2 दे सकते हो, eligible हो G1 के बाद, तो आपको क 2 हफते की classes सही रहती है, तो classes का system क्या होता है, वेरी करता है area to area, और instructor to instructor, कहीं 45 to 60 minute की classes होती है, और उसमें I think 30 to 50 to 60, up to कितना भी charges कर सकते हैं, वो हर दिन का, हर test का मतलब, एक दिन का 35 to 60, इसके between charge कर लेते हैं, और 45 to 60 minute की अपनी classes होती है, तो आप 1 से 2 हफते की classes ले सकते, उसके बाद आप good to go, आप बात करते हैं, आपको G2 drive test book कैसे करना है, वो आप अपने nearly drive test पर जाके भी book कर सकते हो, और आप अपने खुद से भी online जाके book कर सकते हो, आप बात करते हैं, हमने G2 भी clear कर लिया, और हम G के लिए apply करते हैं, और अगर हम G2 pass कर लेते हैं, तो हम गा अगर आपके पास experience एड नहीं है, तो उसके बाद आप again $90 लगेंगे आपके G के लिए, आपको book करने के लिए, और आप अपना G1 उसी process से nearby drive test से book कर सकते हो, अगर आपका instructor आपकी सब चीजों से satisfy हो जाता है, then you will get your G full license, आप कहीं भी कैसे भी गाड़ी चला सकते हैं, Guys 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 guys, so guys a golden tip I want to share with you, जो मेरे को भी नहीं पताती, जितना पुराना आपका GE license होगा, उतनी कम आपकी insurance होगी, for example आप जब भी कनेडा में land करते हो, within one month आप अपना GE license और सीन वगारा बाकी सारे काम खतम कर लो, बाकी सब का इतना चक्कर नहीं पढ़ता, बाकी लाइसे जित यह सब कहते हैं कि अभी हमने कौन सा गाड़ी लेनी है, बाद में ले लेंगे, बाद में कर लेंगे, उनका एक एक साल ऐसे ही निकल जाता है, आपका यह ध्यान रखना कि यहां 300 से लेके 500 से लेके अलग-अलग की बात करें, तो वहां गाड़ी to गाड़ी पी डिपेंड कर हुआ उतनी कम आपको इंशोरेंस पे करनी पड़ेगी, so this is my golden tip for you, this tip is suggested by my cameraman, which I forgot, so thanks my cameraman for this tip, so guys, I hope this video will be informative, I hope this video will be informative, don't forget to subscribe my channel, like, share and whatever you want